और गाइस कैसे आप लोग? तो आज हमारे वीकली एप्पल न्यूज़ सीरीज़ का एक और वीडियो जहाँ पे जो भी एप्पल के related leaks, rumours, news, information जो कुछ भी निकल के आता है मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। तो स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो का। सबसे पहली इन्फॉर्मेशन है यहाँ पे WWDC के रिलेटेड। आप लोगों को पता ही होगा कि एप्पल की जो WWDC की इवेंट होने वाली है वो होने वाली है सेवन्थ ऑफ जून को। तो एप्पल ने जो है वो एक नया आर्ट वर्क अपनी वेबसाइट के ऊपर अपलोड करके ये बताया है that WWDC की इवेंट के अंदर एप्पल ने एक हिंट प्रोवाइड किया है दैट नए फीचर्स के अंदर आई मैसेज के अंदर काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट्स जो है वो हम लोगों को देखने मिल सकते हैं। यहाँ पे नया आर्ट वर्क जो आप लोग चेकआउट कर सकते हो, ये आर्ट वर्क जो है वो काफ़ी ज़्यादा एक हिंट प्रोवाइड करता है दैट जो भी मेजर चेंजेस होने वाले हैं वो होने वाला है आई मैसेज के अंदर। एंड क्योंकि WWDC की इवेंट को बस अब छः दिन बाकी रह चुके हैं, एप्पल ने जो वो यूट्यूब के ऊपर अपना लाइव स्ट्रीम का जो URL है वो भी अपलोड कर दिया। तो आप लोग जाके यूट्यूब के ऊपर जो है वो रिमाइंडर भी सेट कर सकते हो। इंडिया में टेन थर्टी पी एम को मंडे को एप्पल का लाइव स्ट्रीम WWDC का स्टार्ट होने वाला है। आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर लिंक भी प्रोवाइड कर दूंगा ताकि आप लोग वहाँ जाके रिमाइंडर भी सेट आउट कर सको। अब बात करते हैं गाइस Mac Mini के बारे में। तो आप लोगों को पता ही होगा कि एप्पल ने जो Mac Mini के अंदर नए इंटरनल स्टाइल के Mac Mini को लास्ट ईयर एप्पल के जो नया सिलिकॉन का चिपसेट है उसके साथ एप्पल ने इसको लॉन्च किया था। लेकिन यहाँ पे Jon Prosser के नए लीक्स के हिसाब से Jon Prosser ने जो कुछ Renders बनाए हम लोग को बताने के लिए कि नए जनरेशन का जो Mac Mini आने वाला है वो किस तरह का हम लोग को देखने मिल सकता है। तो यहाँ पे कुछ इमेजेस आप लोग चेकआउट कर सकते हो। ये है Mac Mini का नया डिज़ाइन। यहाँ पे डिज़ाइन में आप लोग चेकआउट कर सकते हो कि एप्पल जो वो फ्रंट में ग्लास Mac Mini के अंदर यूज़ कर सकता है। सो फ्रंट में हम लोग को जो मेटल का जो फ्रेम देखने मिलता है वो ना मिल के फ्रंट में हम लोग को ग्लास देखने मिल सकता है। इसके अलावा यहाँ पे पोर्ट्स के अंदर काफ़ी ज़्यादा हम लोग को चेंजेस देखने मिल सकते हैं। आप लोग यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। सबसे पहले तो हम लोग को पावर बटन देखने मिलता है। इसके बाद हम लोग को सेम मैग्नेटिक कनेक्टर देखने मिलता है Mac Mini के नए डिज़ाइन के अंदर, जो मैग्नेटिक कनेक्टर हम लोग को iMac के अंदर देखने मिलता है। इसके अलावा हम लोग को चार USB टाइप सी के पोर्ट देखने मिलने वाले हैं, दो USB टाइप ए के पोर्ट देखने मिलने वाले हैं, एक ईथरनेट का पोर्ट देखने मिलने वाला है एंड HDMI का भी हम लोग को पोर्ट देखने मिलने वाला है। अगर नीचे के साइड से चेकआउट करेंगे तो Mac Mini के अंदर हम लोग को दो रबर की स्ट्राइप्स देखने मिलती है, जिस तरह की स्ट्राइप्स हम लोग को नए जनरेशन के iMac के ऊपर देखने मिलती है। तो Mac Mini के अंदर भी एप्पल जो वो काफ़ी सारा चेंजेस लाने वाला है। Mac Mini का जो डिज़ाइन है वो और भी एप्पल जो वो स्लिम करने का ट्राई करेगा। यहाँ पे जितने भी लीक्स एंड रूमर्स आप लोग सुन रहे हुए Jon Prosser की तरफ से निकल के आए एंड Jon Prosser के पास अच्छा खासा एक ट्रैक रिकॉर्ड है इन मामलों के अंदर। अगली न्यूज़ में काफ़ी इंटरेस्टिंग है गाइस, यहाँ पे एप्पल के जो बीट स्टूडियो बड्स है उनकी लाइव इमेजेस जो है वो लीक होके आ चुके हैं। यहाँ पे जो भी इमेजेस आप लोग चेकआउट कर रहे हो ये इमेजेस हम लोग को प्रोवाइड की है माई स्मार्ट प्राइस करके एक वेबसाइट ने, जिनके पास काफ़ी एक अच्छा ट्रैक रिकॉर्ड है एप्पल की लीक्स के मामले में। अब तक जितने भी एप्पल के लीक्स उन्होंने प्रोवाइड किए वो 100% एक्यूरेट हुए। तो यहाँ पे इनके तरफ से कुछ डिज़ाइन के लीक्स निकल के आए कि किस तरह का हम लोग को जो बीट स्टूडियो बड्स है वो देखने मिल सकता है एप्पल की तरफ से। आप लोगों को पता ही होगा कि बीट जो है वो एप्पल की ही कंपनी है। तो यहाँ पे आप लोग डिज़ाइन चेकआउट कर सकते हो। ये जो डिज़ाइन है पहले भी एप्पल ने ऑफिशियली इसको रिवील किया था, मतलब गलती से लीक हो गया था। iOS सिक्स के अपडेट के अंदर मैक रूमर्स ने पॉइंट आउट किया था दैट इसके अंदर कोई ना कोई टाइप का एप्पल ने जो वो एनिमेशन डाला है। तो यहाँ पे ये एनिमेशन भी आप लोग चेकआउट कर सकते हो। तो ऑफिशियली एप्पल ने इसको लीक कर दिया था, लेकिन यहाँ पे कुछ लाइव इमेजेस हमारे सामने निकल के आई है एंड आप लोग यहाँ पे बड्स जो वो चेकआउट कर सकते हो। ये कुछ इन ईयर टाइप के बड्स आने वाले हैं एंड ये एक स्टेमलेस बड्स भी आने वाले हैं। काफ़ी सारे यहाँ पे हम लोग को नए नए सेंसर्स भी देखने मिल सकते हैं। सो बीट स्टूडियो बड्स जो वो एप्पल जल्दी लॉन्च करने का ट्राई करेगा, क्योंकि जो इमेजेस वगैरह वो भी शेयर होकर आ चुकी है, तो हम लोग को काफ़ी जल्दी इनका लॉन्च देखने मिल सकता है। मे भी कुछ महीनों के अंदर ही एप्पल जो वो नए बीट स्टूडियो बड्स जो वो रिलीज कर सकता है। एंड ये जो बीट स्टूडियो बड्स की इमेजेस है उनसे हम लोग को एक और बात पता चलती है दैट नेक्स्ट जनरेशन के जो एयरपॉड्स प्रो है, एयरपॉड्स प्रो की जो सेकंड जनरेशन है वो भी हम लोग को किस तरह के देखने मिल सकते हैं, क्योंकि मार्क गरमैन की लीक के हिसाब से मार्क गरमैन काफ़ी एक रेपुटेबल लीकर, उनके लीक्स के हिसाब से जो एयरपॉड्स प्रो का जो सेकंड जनरेशन है उसमें हम लोग को स्टेमलेस डिजाइन देखने मिल सकता है एप्पल की तरफ से। तो यहाँ पे ये जो इमेजेस है वो बताती है कि किस तरह का जो एयरपॉड्स प्रो का सेकंड जनरेशन है वो भी हम लोग को देखने मिल सकता है, क्योंकि बीट्स जो है वो भी एक एप्पल की ही कंपनी है। अब बात करते हैं आज के सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज़ के ऊपर जो है iPhone 13 की battery. तो यहाँ पे वीवो के तरफ से ये र्यूमर निकल के आया है एंड ये जो र्यूमर है उसको शेयर किया लव टू ड्रीम ने अपने ट्विटर अकाउंट के ऊपर। अगर आप लोगों को नहीं पता तो लव टू ड्रीम जो है वो काफ़ी एक रेपुटेबल एप्पल के लीकर है जिनके पास काफ़ी ज़्यादा ट्रैक रिकॉर्ड है। ये लीक डायरेक्टली इनके तरफ से नहीं है, लेकिन जब कभी भी ये कोई चीज़ शेयर करते हैं तो वो ऐसी कोई चीज़ शेयर नहीं करते जो कि काफ़ी ज़्यादा अनसर्टेन हो। तो यहाँ पे उनके इमेज के हिसाब से iPhone 13 की जो बैटरीज है उनके अंदर हम लोग को काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट देखने मिल सकता है। यहाँ पे आप लोग चेकआउट कर सकते हो iPhone 13 mini की जो battery है वो है वो आने वाली है 2406 मिली एम्प आवर की। पहले iPhone 12 mini की जो battery थी वो थी triple two seven milli amp hour की। तो यहाँ पे हम लोग को स्लाइट इंप्रूवमेंट देखने मिल सकता है iPhone 12 iPhone 13 mini के battery लाइफ के अंदर। एंड यहाँ पे iPhone 13 का जो नॉन प्रो मॉडल है एंड जो प्रो मॉडल है उसके अंदर हम लोग को battery की जो कैपेसिटी है वो देखने मिल सकती है three thousand and ninety five M A H. पहले iPhone 12 pro and iPhone 12 का जो नॉन प्रो मॉडल है उसके अंदर हम लोग को battery का भी फिलहाल mAh देखने मिलता है वो है twenty eight hundred and fifteen milli amp hour का। तो अप्रॉक्सीमेटली टेन परसेंट यहाँ पे भी battery साइज के अंदर इंप्रूवमेंट एप्पल ने किया है। एंड अगर प्रो मैक्स के बारे में बात करें, iPhone 13 pro max की जो battery की साइज़ हम लोगों को देखने मिल सकती है वो मिल सकती है 4350 मिली एम्प आवर की। अगर आप लोग चेकआउट करेंगे तो iPhone 12 pro जो है उसके अंदर मुझे अप्रॉक्सीमेटली 11 टू 12 आवर्स का स्क्रीन ऑन टाइम देखने मिलता है। एंड इसके अंदर जो battery है वो है 3687 मिली एम्प आवर की। तो यहाँ पे डायरेक्टली जो है वो 18 टू 20 परसेंट का जंप लगने वाला है। एंड iPhone 13 pro max के अंदर हम लोग को सबसे बड़ी battery देखने मिल सकती है। ए फिफ्टीन की एफिशिएंसी की मदद से हम लोग को काफ़ी ज़्यादा एक बेटर battery लाइफ देखने मिल सकती है। ऐसा सुनने में आ रहा है एप्पल जो है वो एक्स सिक्सटी मॉडम में यूज़ करने वाला है। अगर आप लोगों को पता हो तो एप्पल का जो ए फोर्टीन या ए फिफ्टीन चिपसेट है वो फाइव एन एम के टेक्नोलॉजी के ऊपर बेस्ड है, लेकिन एप्पल का जो फाइव जी मॉडम है iPhone 12 सीरीज़ के अंदर एक्स फिफ्टी वो एक सेवन एन एम के टेक्नोलॉजी के ऊपर बेस्ड है। तो यहाँ पे अगर एप्पल एक्स सिक्सटी मॉडम को यूज़ करता है जो कि फाइव एन एम के ऊपर बेस्ड होगा, तो यहाँ पे भी हम लोग को काफ़ी ज़्यादा एक एफिशिएंट मॉडम देखने मिलेगा। लेकिन बड़ी battery जो है वो प्रो मॉडल्स के अंदर काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी भी है। ज़रूरी इसीलिए क्योंकि एप्पल जो है वो वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का डायनामिक रिफ्रेश रेट वाला पैनल यूज़ करने वाला है, जो कि सैमसंग एंड एल जी उसको मैन्युफैक्चर करने वाला है। एंड वन ट्वेंटी हर्ट्ज जो सीधी बात है ज़्यादा battery कंज्यूम करेगा, लेकिन क्योंकि ये पैनल जो वो एल टी पी ओ के पैनल्स हो गए, डायनामिकली रिफ्रेश होंगे, तो काफ़ी ज़्यादा एफिशिएंट पैनल हो गए। लेकिन जब कभी वन ट्वेंटी हर्ट्ज यूज़ होगा तो सीधी बात है battery जो है वो ज़्यादा कंज्यूम होगी, एंड ज़्यादा battery कंज्यूम होगी तो ज़्यादा बड़ी battery भी एप्पल को यहाँ पे प्रोवाइड करनी पड़ेगी। लेकिन ओवरऑल मुझे लगता है काफ़ी ज़्यादा हम लोग को इंप्रूवमेंट देखने मिल सकता है battery लाइफ के अंदर, क्योंकि ए फिफ्टीन चिपसेट जो वो भी काफ़ी ज़्यादा एफिशिएंट आने वाला है, एक्स सिक्सटी मॉडम जो वो भी काफ़ी ज़्यादा एफिशिएंट आने वाली है, एंड battery जो वो भी एप्पल बड़ी कर रहा है, ज़्यादा कैपेसिटी वाली battery ऐड कर रहा है, तो हम लोग को काफ़ी ज़बरदस्त battery लाइफ देखने मिल सकती है प्रो मॉडल्स के अंदर, स्पेसिफिकली प्रो मैक्स के अंदर। एंड हम लोग को iPhone 13 mini and iPhone 13 का जो नॉन प्रो मॉडल है उसके अंदर भी काफ़ी ज़बरदस्त battery बैकअप देखने मिल सकता है, क्योंकि leaks के हिसाब से वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का जो पैनल है ये नॉन प्रो मॉडल्स के अंदर नहीं आने वाला है। नॉन प्रो मॉडल्स के अंदर अगर battery कैपेसिटी इंक्रीज होती है एंड जो स्क्रीन का रिफ्रेश रेट है वो सेम ही होता है, तो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे भी हम लोग को battery के मामले में एफिशिएंसी देखने मिल सकती है। एंड ये चीज़ मुझे लगता है वन हंड्रेड परसेंट होने वाली है। battery की जो कैपेसिटी है वो वन हंड्रेड परसेंट एप्पल जो है वो इंक्रीज करने वाला है, क्योंकि अर्लियर हम लोगों के पास मिंग-ची कुओ के रिपोर्ट्स भी थे कि एप्पल जो है वो टेन टू ट्वेंटी परसेंट जो है वो battery लाइफ के अंदर, battery हेल्थ के अंदर इंप्रूवमेंट लाने वाला है। तो यहाँ पे ये जो र्यूमर है उसको कंफर्म करता है दैट हम लोगों को नए जनरेशन के आईफोन्स के अंदर ज़्यादा battery की कैपेसिटीज देखने मिल सकती है। तो बस ये था गाइस आज का हमारा वीडियो। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को पसंद आया। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। अगर आप लोग चैनल पर नए हो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करना।